इस मॉड्यूल के अंदर हम Sympatric Speciation के बारे में डिस्कस करेंगे। लास्ट मॉड्यूल में हमने देखा कि स्पीसिएशन चार किस्म की होती है, allopatric speciation, parapatric speciation, sympatric speciation and peripatric speciation. सबसे पहले हमने एलोपैट्रिक स्पीसिएशन के बारे में डिस्कस किया था। उसमें हमने ये देखा कि एक पॉपुलेशन अगर किसी ज्योग्राफिकल बैरियर की वजह से दो सब पॉपुलेशंस के अंदर डिवाइड हो जाती है और एक लंबे अरसे तक ये दोनों पॉपुलेशंस एक दूसरे से सेपरेट रहती हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता इन दोनों पॉपुलेशंस के अंदर इतने ज़्यादा डिफरेंसेस आ जाते हैं कि ये दोनों पॉपुलेशन एक लंबे अरसे के बाद एक दूसरे के साथ ब्रीड करना बंद कर देती हैं और अल्टीमेटली इनके अंदर रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन आ जाती है और ये दोनों सब पॉपुलेशन इंडिपेंडेंट स्पीशीज़ के अंदर कन्वर्ट हो जाती हैं। इसके मुकाबले में अगर हम Sympatric Speciation की बात करें तो Sympatric Speciation के अंदर दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। एक तो इसमें एक सिंगल जो एंसेस्ट्रल पॉपुलेशन है उससे स्पीशीज़ इवॉल्व होती है। दूसरा ये कि जो नई स्पीशीज़ इवॉल्व होती है वो सेम ज्योग्राफिकल रेंज के अंदर मौजूद होती है जहाँ पे एंसेस्ट्रल पॉपुलेशन मौजूद थी। इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल डिस्कस करते हैं कि फॉर एग्जांपल आप एक फैमिली के साथ एक घर के अंदर रह रहे हैं और एक लंबे अरसे तक आप वहाँ पे मौजूद हैं। आप एक यूनिट की तरह वहाँ पे बिहेव करते हैं। फिर आप में से आपकी सिस्टर या आपके भाई की शादी हो जाती है, वो वहाँ से मूव करके एक नए घर के अंदर शिफ्ट हो जाते हैं अपनी फैमिली के साथ। आहिस्ता आहिस्ता उनका आपके साथ जो ताल्लुक़ था वो थोड़ा कम रह जाता है और जैसे जैसे उनकी फैमिली बड़ी होती है तो ये जो डिफरेंस है वो बढ़ता चला जाता है। इसी तरीके से एनिमल्स के अंदर भी होता है। अगर एनिमल के अंदर ऐसा हो तो उससे नई स्पीशीज़ जो इवाल्व होती है उसको हम Sympatric Speciation कहते हैं। Sympatric Speciation के अंदर एक एंसेस्ट्रल जो स्पीशीज़ है उससे नई स्पीशीज़ इवॉल्व होती है, लेकिन उसका ज्योग्राफिकल एरिया या ज्योग्राफिकल रेंज सेम होती है। ये जो नई स्पीशीज़ है ये रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन हा, हासिल कर लेती है पेरेंट स्पीशीज़ से। इस किस्म की स्पीशिएशन बहुत रेयर होती है। यहाँ पे अगर हम इसके एग्जाम्पल्स के बारे में डिस्कस करें तो प्लांट्स के अंदर पॉलीप्लॉइडी कॉमन है। आमतौर पर जब प्लांट्स के अंदर गैमीट्स बनते हैं तो मियोसिस के नतीजे में हैप्लॉइड गैमीट्स वजूद में आते हैं, लेकिन सम टाइम प्लांट्स के अंदर डिप्लॉयड गैमेट्स बनते हैं और जब ये डिप्लॉयड गैमेट्स एक और डिप्लॉयड गैमेट्स के साथ कंबाइन करते हैं तो टेट्राप्लॉयड या पॉलीप्लॉइडी इसके नतीजे में जो प्लांट्स बनते हैं वो डिफरेंट स्पीशीज़ होते हैं। अब एक ही ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर देखा गया है कि पॉलीप्लॉइड और नॉर्मल प्लांट्स दोनों मौजूद होते हैं, ये दोनों डिफरेंट स्पीशीज़ हैं, ये आपस में इंटरब्रीड नहीं कर पाते। यानी जो नॉर्मल प्लांट्स हैं वो पॉलीप्लॉइड के साथ ब्रीड नहीं करते, पॉलीप्लॉइड पॉलीप्लॉइड के साथ ब्रीड करते हैं और नॉर्मल प्लांट्स नॉर्मल प्लांट्स के साथ ब्रीड करते हैं। तो यहाँ पे हमने देखा सेम ज्योग्राफिकल रेंज के अंदर दो स्पीशीज़ मौजूद हैं और जो दूसरी स्पीशीज़ है वो जो एंसेस्ट्रल स्पीशीज़ थी उससे इवॉल्व हुई। एक और एग्जांपल हम एनिमल्स के अंदर देखते हैं। एनिमल्स के अंदर मैगट फ्लाइज की अगर हम बात करें तो तकरीबन 200 साल पहले जो मैगट फ्लाई थी ये हाथॉर्न प्लांट्स के ऊपर जो फ्रूट लगते थे उनके ऊपर फीड करते थी। उसके बाद क्या हुआ कि ये जो स्पीशीज़ थी मैगट फ्लाइट्स की, इसके अंदर दो पॉपुलेशंस इवॉल्व हुई। एक पॉपुलेशन ऐसी थी जो कि हाथॉर्न फ्रूट्स के ऊपर अपने एग ले करती थी और दूसरी स्पीशीज़, दूसरी जो पॉपुलेशन थी वो एप्पल प्लांट्स के जो फ्रूट थे उन पे अपने एग्स ले करती थी। और ये भी देखा गया कि ऐसी फीमेल जो कि हाथॉर्न के ऊपर अपना ज़्यादा टाइम गुजारती थी, जिनका ब्रॉटअप हाथॉर्न प्लांट्स के ऊपर हुआ, वो वहीं पे उन्हीं प्लांट्स के फ्रूट्स के ऊपर एग ले करना उन्होंने शुरू किया। इसी तरीके से वो फीमेल्स जो कि एप्पल्स के प्लांट्स के ऊपर ब्रॉटअप जिनका हुआ, उन्होंने अपने एग्स वहीं पे ले करना शुरू कर दिए। इसी तरीके से वो मेल जो कि हाथॉर्न प्लांट्स के ऊपर रहते थे, उन्होंने उन्हीं फीमेल के साथ ब्रीडिंग स्टार्ट की जो कि हाथॉर्न के ऊपर मौजूद थी, और वो फीमेल्स जो कि हाथॉर्न के बजाय एप्पल्स के ऊपर मौजूद हैं वो उन्हीं मेल्स के साथ ब्रीड करती थी जो उन फ्रूट्स के ऊपर मेल मौजूद थे। तो यहाँ दो पॉपुलेशंस वजूद में आई, एक पॉपुलेशन ऐसी जो हाथॉर्न को प्रेफर करती थी और दूसरी ऐसी जो एप्पल प्लांट्स को प्रेफर करती थी। तो इस तरीके से एक जो एंसेस्ट्रल पॉपुलेशन थी वो दो पॉपुलेशंस के अंदर डिवाइड हो गई और एक लंबे अरसे तक जब ये एक दूसरे से सेपरेट रही तो ये देखा गया कि इनके अंदर आपस में इंटरब्रीडिंग बंद हो गई। तो इस तरीके से एक एंसेस्ट्रल पॉपुलेशन से नई स्पीशीज इवॉल्व हुई जिनकी ज्योग्राफिकल बाउंड्री सेम थी। तो Sympatric Speciation के अंदर हमने देखा कि एक नई स्पीशीज एंसेस्ट्रल पॉपुलेशन से इवॉल्व होती है, लेकिन उसका ज्योग्राफिकल एरिया या उसकी ज्योग्राफिकल रेंज वही होती है जो कि एंसेस्ट्रल पॉपुलेशन की।